दिल्ली के शाबाद डेरी में बीतिर अविवार को साहिल नाम के शक्स ने बरबरता की सारी हदेंपार कर दी। वो शाबाद कॉलोनी का रहने वाला है जांच में भी पता चला कि जबरू और साक्षी में इन दिनों दोस्ती थी। इस पूरे मामले पर जबरू ने क्या कहा है आईए आपको सुनाते हैं। जबरू की मुलाकात दस दिन पहले उस लड़की से हुई थी। उसने बोला कि भया ऐस ऐसी बात है एक लड़का मेरे को टोर्चर कर रहा है और दमकी दे रहा है बदमास हूं मैं यह हूं वो हूं तो हम उससे आय थे और मिले थे। उससे ओली में ने यही बोला था कि भाई लड़की को तुम क्यों टोर्चर कर रहा हूं बात खतम करो यहीं पर ही इतनी बात करने के बाद हम वहां से आ गए थे तो फिर अगले दिन उसका मडर ही करा हूं समय यही बात जब उसका मडर हुआ उसकी जान गई उससे पहले कहना है कि जवरू और साथ में लड़की जिसका नाम बताया जा रहा है दोनों मिलकर धंकाने के लिए साहिल के पास पहुंचे है किसी को नहीं अब देखो ऐसे भसाने के लिए तो दुनिया बाते बनाती है कि हम मर रहे है तो इसको भी मरवाएं ठीक है यह तो दिल की रिव काम दंदेवाड़ा आदमी अपना काम दंदे से ध्यान रखता हूं साहिल से पहले कभी आपकी बातचीत पर चाहे था पहले कभी बातचीत नहीं थे बागी यह पर ही गूमते रहते थे मिलते थे बस साक्षी से जो लड़की ती जिसकी मौत हुई अत्या कर देगी उससे को लड़की आपके पास आई तो बहुत घबराई हुई थी क्या उसका हावाव कैसे थे उससे मुलाकात हुई है बैठी हुई थी मेरे पास आके बैठी थी तो उसने में पूरा अराम से बैठके रिलेक्स होके बताया था कि वह आई ऐसी ऐसी बात है और एक लड़का मेरे को आप लेकर लड़की थी मेरे साथ और में था है इस लड़की य 추णते हो परचा पर रचाह कैसे हुआ भावना लड़की भावना मेरे साथि रही हो चेह कर आई अब मायरा की लड़की है पूरी तरह आप पहले साहिल कर आट इसपूबशल टाना को और यूरा पहले piece रहीए उसके पास चाकू था जसने चाकू उस लड़की बात कि HAZ Nation answers मिरतका जब उस गली से गुजर रही ती तो बना बाद खतम करो तो हम आ गए देगर जब उस गली से घुजर रही थी तो उसने फोन करके उसको बूलाया था यह उसका देली रुटीन था वहांसे आना जाना तो इसका गहर के उसके अए, नेर। mini ate fashion था लेकिन अभी शचाले में नीतू dat है, शोन स्लुने में अभी हुँ सब्बूअ कि पहले एक मरे बंहाँ रहाओना, तो नीटू को कब से जानाती है थी अभी यह तो पता नी, वो सुनने में भी आया कि नीतू के साथ ही रहती थी वो